हेलो गाइस, मैं पवन चौधरी। आज की इस वीडियो के अंदर अपन बताने वाले हैं कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी जो चॉइस फिल की थी आपने वही आपको सेंटर मिला है और प्रोविजनली आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म है NORCET AIIMS का वो जो एक्सेप्ट कर लिया गया। तो पूरी डिटेल्स स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाले हैं, जिसके अंदर आपको ये पता चलेगा कि Admit Card का क्या सिस्टम है और आपका एग्ज़ाम कहाँ होगा। ओके, तो चलिए मैं गूगल क्रोम ओपन कर रखा है क्योंकि अपना फंडा रहता है सबसे सिंपल तरीके से बताने का। सबसे पहले अपन यहाँ पे सर्च करेंगे एम्स, सीधा सीधा लिखना है ए आई I am S, क्योंकि अपना सबसे सिंपल तरीका रहता है बताने का। तो मैं यहाँ सबसे पहले एम्स लिख देता हूँ। एम्स लिख के सर्च किया, ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। फर्स्ट ही जो वेबसाइट ओपन होती है ऐसे, ओके, एम्स सीधा नाम आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। ओके, बाकी इसका लिंक भी हम प्रोवाइड करवा देंगे, वो भी टेंशन नहीं लेना है। फिर नीचे देखेंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ऐसा कुछ इंटरफेस ओपन होगा जहाँ पे बीच में ऑप्शन दे रखा है रिक्वायरमेंट। ओके, तो इस रिक्वायरमेंट पे आपको क्लिक कर देना है, या फिर जो एम्स का पहला ऑप्शन था उसके नीचे भी रिक्वायरमेंट आता है, वो आपको नहीं बताया। और यहाँ से आप रिक्वायरमेंट ये निकाल लेना, कोई टेंशन नहीं है। मैं रिक्वायरमेंट पे क्लिक करता हूँ, क्लिक किया, नीचे आए और नीचे देखा कि यहाँ पे नर्सिंग ऑफिसर ऑफिसर का एक नाम आ रखा है, इस पे क्लिक करेंगे। ओके, इस पे मैंने क्लिक किया, जस्ट इसके नीचे क्लिक करते ही ये आ गया इसका न्यू ब्लिंक करता हुआ nursing officer requirement common eligibility test NORCET zero six या सिक्स। ओके, इस पे अपन क्लिक करेंगे। इस पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो ऐसा कुछ इंटरफेस ओपन होगा, जैसे लॉगिन वाला सिस्टम होता है वैसे। यहाँ पे इसकी दे रखा है कि NORCET सिक्स है, यहाँ पे लॉगिन की डिटेल्स है, रजिस्ट्रेशन के लिए ये है, रजिस्ट्रेशन यहाँ पे दे रखा है, क्लोज हो चुका है, ओके, वगैरह वगैरह चीज़ें दे रखी है। अपना काम यहाँ पे इतना ही है, यहाँ पे आईडी भरनी है, यहाँ पे अपनी पासवर्ड भरना है और यहाँ पे जो कैप्चर कोड दे रखे हैं ये भरना है और लॉगिन पे क्लिक करना है। जस्ट इसके बाद कौन सा इंटरफेस ओपन होता है वो मैं आपको एक बार इसको आईडी पासवर्ड फिल करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे इस पर क्लिक करते हैं, मैं आईडी पासवर्ड सेव कर रखा है और आईडी पासवर्ड यहाँ पे फिल कर देता हूँ। ओके, आईडी पासवर्ड फिल करने के बाद में देखिएगा इसको, तो इस तरह से गाइज मैंने इसकी डिटेल्स फिल कर दी है। यहाँ पे आईडी, यहाँ पे पासवर्ड, यहाँ पे कैप्चर। मैं जस्ट लॉगिन पे क्लिक करता हूँ। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद में देखते हैं इसमें क्या इंटरफेस ओपन होता है। जैसे ही लॉगिन पे करते हैं तो ऐसा कुछ ओपन हो जाएगा। जहाँ पे आप इस साइड में देखोगे तो टोल फ्री नंबर सर्विस के लिए दे रखे हैं, आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो तो। यहाँ पे आपकी कैंडिडेट की आईडी मिल जाएगी, यहाँ पे नाम वगैरह मिल जाएगा। ओके, यहाँ पे फ़ोटो वगैरह आएगी। ये डेस्कटॉप साइट में कुछ ऐसा आएगा, लैपटॉप में ओपन करते हुए डेस्कटॉप साइट से वगैरह, नहीं तो आपका सिंपल भी ओपन हो सकता है अगर सीधा गूगल से आप करते हो या फिर वैसे चलाते हो तो। ओके, चलिए फिर अपन देखते हैं इसके अंदर। तो देखिएगा, मैं आपको यहाँ पे सही से दिखाने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे पॉइंट आते हैं।
देखिएगा फर्स्ट ग्रीन है, ये ग्रीन है मतलब आपने ये सब कुछ फिल कर रखा था। सिटी चॉइस जो आपने की थी उसके अंदर कौन सी मिली है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। Your examination state and city for NORCET six stage, stage first exam है ये, कैन बी होल्ड ऑन चौदह चार दो हज़ार चौबीस इज़ बिहार, यानी बिहार स्टेट के अंदर। और सिटी कौन सी है, स्टेट है बिहार, सिटी कौन सी है, दरभंगा। दरभंगा जो है वहाँ पे आपका Exam Centre आया है। यहाँ पे नीचे दे रखा है प्रोविजनली आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो एक्सेप्ट कर लिया गया है। ओके, इसका मतलब है आपका काम हो गया, जहाँ आपको सेंटर चूज़ किया था मे भी हो सकता है वही मिला हो, ज़्यादातर तो वही मिल रहा है। ओके, अब रही बात Admit Card की, तो इसका Admit Card एग्ज़ाम से दो दिन पहले आएगा, यानी चौदह तारीख को एग्ज़ाम है तो ग्यारह को लेट तक या बारह को एग्ज़ाम चार को आ जाएगा, यानी ग्यारह चार चौबीस या फिर बारह चार चौबीस को जल्दी आ जाएगा। बाकी में भी टाइम इसका इवनिंग का ही रहता है। ओके, तो ग्यारह को नहीं तो बारह को हंड्रेड वन परसेंट आपका हो जाएगा, बाकी ग्यारह को ही आने के चांसेस हैं पूरे। तो ग्यारह तारीख को आपका Admit Card आएगा, टेंशन आपको लेना नहीं है। यहाँ पे Exam Centre और आपका प्रोविजनली एक्सेप्ट है, ये सब कुछ आ गया है। Admit Card से संबंधित अभी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। Admit Card को निकालते टाइम आईपी एड्रेस आता है साइड के ऊपर ऐसे, उसके साथ में प्रिंट होना चाहिए, प्रिंट की फोटोकॉपी नहीं होनी चाहिए, प्रिंट होना चाहिए। सिंपल ड्रेस के अंदर जाना है, पूरे प्रोटोकॉल्स फॉलो करने हैं, ज़्यादा कोई पेन वगैरह या कुछ नहीं लेके जाना है आपको। ओके, तो वो आपको स्पेशली थोड़ा सा ध्यान रखना है। बाकी Admit Card आ जाएंगे तो हम आपको सेपरेटली और बता देंगे। पोस्टें तो तकरीबन पंद्रह सौ चौबीस के आसपास है, ढाई सौ के समथिंग मान के चलो, मेल फीमेल कैंडिडेट को अपने यहीं से आ रही है। बाकी अपना काम है स्ट्रगल करना, मेहनत करना और लगे रहना और पेपर देना। बाकी और भी ई एस आई सी या डी एस एस सी वगैरह वगैरह वैकेंसी और भी आती रहती है। तो सबसे बड़ी दुख की बात यह है कि साल में दो बार तीन तीन हज़ार फीस पे करनी है और कम सीटें होने के बावजूद भी। ओके, तो उसका तो कोई अपने पास ऑप्शन है नहीं। ओके, तो आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही। फिर भी अपडेट इन्फॉर्मेशन न्यूज़ आएगा ज़रूर बता देंगे। आप हमें कमेंट करके बता देना इन्फॉर्मेशन कोई सही लगी हो और किसी भी तरह का कोई कन्फ्यूजन हो आप हमें कमेंट करके बता सकते हो कि ये हमें चीज़ समझ नहीं आई या पता नहीं। ओके, आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you, bye bye.